दोस्तो हर पल इंजोई करने का सोंग बला किसे नहीं होता हर कोई खूबसूरत डेस्टिनेशन्स पर घूमना फिरना चाहता है और अपनी लाइफ को फिरिडम तरीके से जीना चाहता है आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी खूबसूरत और खतरनाक जगों के बारे में जहां पर जाना मोत को दावत देने से कम नहीं होगा तो चलिए सुरू करते हैं मैकलों रेलवे मार्केट थाइलेंड जरा सोचिये भरा पूरा बाजार सजी हुई दुकाने और दुकानों पर ग्राकों की भीड और इनी दुकानों के बीच रेलवे ट्रेक से गुजरती हुई ट्रेन जो इसे बेहत खतरनाक बनाता है ये ट्रेन दिन भर में इस ट्रेक पर से होकर आट बार गुजरती है फिर भी बाजार दुकाने सुचारू रूप से चलता रहता है क्योंकि वहाँ के लोग ट्रेन के टाइम पर ट्रेक से दूर अट जाते हैं इसका कारण है ट्रेन का सही टाइमिंग जरा सोचिए ये ट्रेन अगर किसी इंडियन मार्केट से होकर गुजरे तो क्या होगा पामबन ब्रिज अगर आपको खत्रों से खेलना पसंद है या फिर आप किसी भी चीज से नहीं डरते तो फिर ये रेल यात्रा आपके लिए सुटेबल रहेगी भारत की ये रेलवे ट्रेक रामेशरम से स्रिलंका को जोड़ता है चेननाई में समुद्र के उपर बना ये ट्रेक दो किलोमीटर लंबा है इस रेलवे ट्रेक को बनने में 16 साल का वक्त लगा था कई बार इस पर से गुजरती हुल ट्रेन को समुतरी लहरे ट्रेन को पूरा डग लेती है जो इसे और भी ज़्यादा खतरनाक बना देती है अगर आप भी इस रोमांचक सफर का मज़ा लेना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर से बताएं नारिज डैल डाइबलो रेलवे नाम से खतरनाक लगने वाला ये रेलवे ट्रेक भी बेहत खतरनाक है इसकी कहानी बड़ी ही डरावनी है इसको बनाने का काम 19-वी सताबदी में सुरू किया गया था और इसको बनाने के लिए 4000 वरकर्स की पूरी फोज लगी थी लेकिन लेंड्सलाइड की वज़े से काफी वर्सकर्स की जान चली गई और इस पर काम रोक दिया गया था लेकिन कुछ सालों बाद फिर से इसे बनाने का काम कम्प्लीट किया गया आज भी इस रेलवे रूट पर लेंड्सलाइड होती रहती है जो इसे बेहत खतरनाक बनाती है क्या आप कभी सोच सकते हैं कि अगर आप ट्रेन में बैठे हों और आपकी ट्रेन बर्फ की सुरंग से होकर गुजरे तो आपको कैसा लगेगा जी हाँ दोस्तो ये दुनिया के सबसे खतरनाक रेल रूट में से एक है यहाँ पर ट्रेन बर्फ के गलेसियर से होकर गुजरती है ये रेल रूट अलास्का को कैनाडा से जोडता है इस ट्रेक को 1879 में बनाया गया जो 175 किलोमेटर लंबा है तो दोस्तो क्या आपका भी ऐसी किसी खतरनाक जगह पर गूमने गए हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियोज के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद